नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS. मैं स्वाति। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा तरह तरह के जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। इसके बावजूद भोली भाली जनता गुमराह होकर ठगी का शिकार हो रही है। ऐसा ही एक मामला मध्य प्रदेश के रीवा जिले की हनुमना तहसील क्षेत्र के अंतर्गत आया है, जहां निधि फाइनेंस समूह लोन देने के नाम पर हनुमना में Office खोली और कई एजेंट बनाए। ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को लोन देने के नाम पर शिकार बनाया गया, जहां लाखों रुपए ठगी करके फाइनेंस के नाम पर पैसा लेकर फरार हो गई। पीड़ितों के द्वारा बताया गया कि फ्रॉड करने वालों के द्वारा प्रलोभन दिया गया था कि 50,000 लोन लेने वालों को 2300 और 30,000 लोन लेने वालों को 1380 रुपए जमा करना होगा, जहां जरूरतमंद लोग प्रलोभन में आ गए और पैसा जमा कर दिए। वहीं कमानीकरण के द्वारा 5 बजे तक खाते में पैसा आने की बात कही गई, लेकिन 5 बजे तक पैसा नहीं आया तो लोगों ने इधर उधर फोन लगाया। जब पता करने पर जानकारी हुई कि Office बंद है, फोन लगाने पर भी फोन बंद हो गया है। पीड़ितों के द्वारा हनुमना थाना में शिकायत दर्ज कराई गई और ठगी करने वालों पर कार्यवाही की मांग की गई है। हनुमना तहसील क्षेत्र के अंतर्गत अभी बिरहा समयलाल बिजौली सहित में मिसिरगवा की महिलाओं को ठगी का शिकार बनाया गया है। जांच होने पर इससे ज्यादा ठगी महिलाएं सामने आ जाएंगी। पुलिस शिकायत के आधार पर जांच शुरू कर दी है। आप भी देखिए किस तरह से महिलाओं को फंसाकर फॉर्म भरवाया गया और उनसे पैसे जमा कराने के बाद रफूचक्कर हो गए।
क्या नाम है?
सुनील सिंह।
कहाँ से हैं?
हम बिजौली गहरबरान से हैं।
क्या मामला हुआ है?
मामला हुआ है सर, एक कंपनी आई है SMVD निधि लिमिटेड।
हम्म,
ये कंपनी, इसका Office हनुमना में है। ये हम लोगों के ये इसका Office SMVD निधि लिमिटेड का Office है, शाह तहसील के पास है हनुमना में।
कहाँ कंपनी हनुमान है? Office कहाँ है? तहसील के पास। क्या मामला है?
इसमें यह हुआ कि ये कंपनी हमारे गांव में गई, बिझौली के हरबरान में जाकर वहाँ सब लोगों को बताई कि हमारी कंपनी लोन प्रोवाइड करती है, जिसमें 50,000 में 2300 रुपये जमा करना पड़ेगा और 30,000 में 1380 जमा करना पड़ेगा। इस प्रकार से महिलाओं को बेवकूफ़ बना के और कल की डेट में पैसा ले गई। और हमारे गांव बस में नहीं, बिरहा बगल में बिरहा था, दादर है, ये अनेक हटवा क्षेत्र, अनेक सगहन है, अनेक क्षेत्रों में जाके इन्होंने लूटपाट करके और जितने भी आदमी थे, इन एक आदमी का नाम था शुभम सिंह, एक नाम था राहुल मिश्रा, एक आशीष सिंह नाम था और मनोज सिंह। ये नाम मतलब ये कल की डेट में ही अपने इस हनुमना में जो Office था, हम लोगों को पता चला कि 5 बजे के बाद बोले थे कि पैसा आ जाएगा, लेकिन हम लोग जब देखे तो पैसा नहीं आया। जब फ़ोन लगाना स्टार्ट किया तो इनका नंबर बंद बता रहा है।
तो इन लोगों को क्या आप लोग पहचानते हैं क्या?
हाँ, इन लोगों को पहचानते हैं।
कहाँ के हैं?
ये तो उत्तर प्रदेश के बताए थे, इनका फ़ोटो है हमारे पास उपलब्ध है।
चलिए, नाम है उत्तर प्रदेश बताए थे, सही पता है कि नहीं पता आपको नहीं?
उत्तर प्रदेश बताए थे। हम लोगों की संपर्क सूत्र हुआ था, इनके माध्यम से हमारे यहाँ पहुँचे थे।
क्या चाहते हैं?
हम ये चाहते हैं कि वो जिस प्रकार से हम लोगों को गुमराह किया गया, इस प्रकार से और लोगों को गुमराह ना किया जाए और सब उनसे उनके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा जल्द से जल्द कार्रवाई हो और ताकि वो पकड़ में आ जाए और जो हितग्राही का पैसा गया है वो पैसा वापस मिल जाए उनको।
थाना में शिकायत भी की है?
हाँ, थाना में शिकायत, उसकी एक प्रति थाना में शिकायत हो गई है।
क्या बोला गया थाना में?
थाना में बताया, आश्वासन दिया गया है कि हाँ हो जाएगी कार्रवाई, यही बताया गया है।
निधि फाइनेंस कंपनी वाले गए, संतोष गुरु जी ने ले करके गए, संतोष पाठक जी बोले कि भगाने पर आने वाली कंपनी नहीं है, हम गांव मेड़ौर के हैं, सबको पैसा जमा करिए और सबको कर्जा मिलेगा।
हाँ, कौन गुरुजी? कितने हजार के आपके साथ ठगी हुई है?
हमारे साथ तो 1380 रुपये हुई है जी।
1380 रुपये हुई है।
लेकिन 14
आप
10 आदमी मिल के मतलब कोई 1380 के, 2380 के, 2500 सब दिन।
मतलब आपको प्रलोभन देकर ये ठगी की गया है।
लगभग 20-30 हजार रुपए हमारे एक समूह से
जी जी।
क्या चाहते हैं?
गया
हम लोग चाहते हैं कि भाई गुरु जी के माध्यम से हम लोग पैसा दिए हैं, गुरु जी दिलवाएं या दें या अपराधियों को पकड़वाएं, बताएं कि वो कहाँ के हैं।
थाना में शिकायत की है?
हाँ, थाना में शिकायत किए हैं, बोला गया कि हम कार्रवाई करेंगे।
क्या बोला गया?
तो अपनी निधि माइक्रो फाइनेंस ये कंपनी है, तो हमारे यहाँ बिरहा समय लाल में जा कर के और इन्हीं हमारे जो गुरुजी हैं तो हमको बताए इस बात को, तो
हम्म हम्म
कि पैसा मिलेगा
हम लोग हाँ पैसा मिलेगा, लोन बांटा जाएगा। तो बस इसी में हम लोग
50,000 में 2300 रुपये।
50,000 में मतलब 2300 रुपये जमा करना पड़ेगा, तो आप लोगों को खाते में 50,000 रुपये आएगी।
आपके साथ कितना ठगी हुई है?
मेरे साथ में हुई है 2300 जी, और जिसमें हम लोग 14 व्यक्ति हैं जी, और 14 लोगों के साथ यही।
2300 रुपया। 14 बच्ची है। क्या चाहते हैं? क्या चाहते हैं?